ढाबा और रेस्टूरेंट स्टाइल डाल तड़का बना रहे हैं जो कि बहुत जादा स्वाधिस्ट बन कर तयार होगी और बहुत आसान तरीके से बन जाएगी नमस्कार मैं हूँ कवीता और आपके साथ शेर कर रही हूँ डाल तड़का की बहुत सिंपल रेसिपी तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सिंपल सी डाल को यहाँ पर मैंने ली हैं मिक्स डाल मिक्स डाल आप एक मुठी हर चीज की ले सकते हैं मैंने वो यूज करी है जो कि पैकेट में आती है मिक्स होकर मिक्स दाल के अंदर चने की दाल भी मिक्स होके आती है तो इसलिए हम इस दाल को आदे गंटे के लिए भिगो कर रखना बहुत जादा जरूरी है नहीं तो फिर जो चने की दाल है वो अच्छे से पकती नहीं है सब दालों के साथ मिलकर आदा गंटा मैंने इस दाल को भिगो कर रख दिया है और भिगोने के बाद तीन से चार बार इस दाल को अच्छे से धोलेंगे मसलते हुए जिससे कि इसके उपर कोई डस्ट वगएरा या फिर इसका जो सफेद पाउडर वगएरा लगा रहता है वो निकल जाए दाल हमने इच्छे से धोली है तो इसा हम प्रेसर कोकर के अंदर डाल देते हैं अब मैंने यहाँ पर एक कप डाल ली थी तो उसमें चार कप पानी एड़ करूँगी एक कप दाल में चार कप पानी बहुत होता है आप जादा पानी एड़ ना करें क्योंकि बाद में भी हम पानी एड़ कर सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है वन फोट टेबल स्पून हल्दी पाउडर और साथ ही डाला है आपर दो पींच मैने हींग कूकर का ढकन बंद करेंगे और इसमें लगवाएंगे दो सीथियां मीडियम आज पर दो सीथियां लगाने के बाद गैस बंद करेंगे और जब कूकर की गैस रिलीज हो जाए तो ढकन खोलेंगे देखिए दाल हमारी पक चुकी है अच्छे से मैं आपको चने की दाल मैश करके दिखाती हूँ कि वो किस तरीके की पकी है हमें दाल को बहुत जादा नहीं गोटना होता जादा उबालेंगे तो वो बिलकुल मैश हो जाएगी ऐसी दाल अच्छी नहीं लगती हलके से खड़ेपन पे दाल होती है तो वो बहुत अच्छी लगती है क्योंकि हमें इसे कड़ाई में डाल कर भी पकाना है अब दाल हमने ढखकर रख दिये साइड में एक कड़ाई ली है उसमें डाला है दो से तीन चमबस तेल तेल जब गरम हो जाए तो उसमें डाल दीजिए आधा चमबस जीरा और जब जीरा ब्राउन हो जाएगा तो उसमें डालेंगे प्याज एक बड़े साइज की प्याज को पतला काटकर डाला है प्याज को हम मीडियम आज पर लगातार चलाते वे तब तक भूनेंगे जब तक गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती प्याज गोल्डन ब्राउन हो गई है हमने बड़े साइज के दो टमाटर चौपर में चौप करके लिए हैं आप बारिक टुकडों में काटकर भी ले सकते हैं और इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे यहाँ पर हम डालेंगे नमक नमक हमें उतना डालना है इसके अंदर जितना की टमाटर और प्याज में जाएगा तेल रिलीज हो चुका है टमाटर और प्याज से तो अब इसके अंदर हम उबली हुई डाल डाल देते हैं डाल डालने के बाद हम डाल को मिक्स करेंगे और डाल को हमें 4-5 मिनट मीडियम आज पर पकाना है और आप देख लीजेगा इसके कंसेंस्टेंसी अगर आपको लगता है कि यह गाड़ी है तो आप इसमें हलका सा गुनगुना पानी करके एड़ कर सकते हैं अगर आपको पतली लग रही है तो आप इसको थोड़ी ज़्यादा देरुबाल सकते हैं डाल बहुत अच्छी बनकर तयार होती है इसका स्वाथ बहुत अच्छा होता है और बहुत जल्दी बन जाती है सिंपल रेसिपी है बिल्कुल यहाँ पर मैं डालूँगी एक चमच कसूरी मेथी कसूरी मेथी से भी इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है साथ ही इसके अंदर वन फोर्थ टेबल स्पून मैंने गरम मसाला पाउडर डाला है अगर बाजार वाला गरम मसाला पाउडर है तो आप आधा चमच एट कीज दाल को आप इस तरीके से घोट दीजे जैसे मैं भी इसको चला रही थी तली से क्योंकि हलकी सी डाल जब मैश हो जाती है तो बहुत अच्छी लगती है इस तरीके से जादा नहीं गोटेंगे बस हलका सा ही करेंगे डाल बन चुकी है इसे ढखकर हम रख देते हैं साइड मे अब इसके लिए करते हैं तड़का तयार एक तड़का पैन रखेंगे गैस पर उसमें डालेंगे देसी गी दो चमज देसी गी से लगा हुआ तड़का बहुत जादा अच्छा रहता है बहुत स्वाद भी आता है दाल के अंदर जहां तक हो सके आप देसी गी का यूज जेगा इसके अंदर आदा चमज में डालूंगी जीरा आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं लेकिन दोनों ही चीजें लसुन भी और जीरा भी इसके अंदर बहुत अच्छा लगता है यहां पर मैंने साथ से आठ लसुन की कलिया काटी हैं बारिक उनको भी एड़ करा है अब इ जैसे ही आप कश्मीरी लाल मिज पाउडर डालें तुरंत कैस बंद कर दीजे यह तड़का जलना नहीं चाहिए बिलकुल भी और इसे हम डाल देते हैं अपनी दाल पर बहुत अच्छी खुश्बों आ रही है बहुत अच्छी दाल बंकर तयार हुई है फराफर से मिक्स कर कर दीजे और आप इसे सर्व कीजिए गर्मा गरम चावल और रोटी के साथ और साथी लेजी रायता इसके साथ अगर आपको सिंपल सी रेसिपी पसंद आयो तो वीडियो को लाइक शेर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें